नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, Jrf hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम आज से अपना जो इकाई तीन साहित्यशास्त्र है उसको शुरू करने जा रहे हैं। और इससे पहले हमने इकाई दो जो हिंदी साहित्य इतिहास और अन्य जो गद्य विधाएँ वाला हमारी यूनिट थी उसको लगभग हमने स्थगित कर लिया है यूजीसी नेट की परीक्षा को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि यूजीसी नेट की परीक्षा अब लगभग तय है कि दो मई से ये होने जा रही है। तो इसी के चलते हमने अब जो तीसरा यूनिट है वो स्टार्ट कर दिया है, क्योंकि साहित्यशास्त्र वाले यूनिट से बहुत सारे प्रश्न यूजीसी नेट की परीक्षा में पूछे जाने की संभावना रहती है। हालांकि वो ज़्यादा इतना डीप भी नहीं पूछा जाता है, तो इसलिए अब हम इसको एक बार देख लेंगे। और इससे पहले हमने साहित्यशास्त्र के ऊपर एक लेक्चर तैयार कर लिया था, हालांकि वो बहुत संक्षिप्त था, उसमें हमने बहुत कम चीज़ें मेंशन की थी। और आज से हम विस्तार से साहित्यशास्त्र के बारे में पढ़ेंगे और ये पहला पार्ट हमारा इसमें रहेगा। और इसमें हम जो भी हमारे जो संस्कृत शास्त्री जो कवि हैं या संस्कृत आचार्य जो हुए हैं उनके बारे में हम जानेंगे, क्योंकि रीतिकाल में हमने पढ़ा था कि जो लक्षण ग्रंथ लिखे गए हैं वो किसकी अनुकरण अनुसरण पर लिखे गए हैं, वो सारे के सारे संस्कृत कवियों और साहित्यकारों के अनुसरण पर लिख गए लिखे गए हैं। तो उसी को ध्यान में रखते हुए हमने वहीं से कंटिन्यू करना है एक तरीके से कि कौन-कौन से संस्कृत के आचार्य हुए हैं जिन्होंने Kavyashastr के ऊपर कुछ ना कुछ चीज़ें कही हैं। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। और सबसे पहले हम जान लेते हैं कि साहित्यशास्त्र क्या चीज़ है। तो देखिए, साहित्यशास्त्र सामान्य परिचय, ये कहते हैं कि किसी साहित्य का अध्ययन, मनन और विश्लेषण करके उसके गुण और दोषों का विवेचन करना ही क्या कहलाता है, साहित्यशास्त्र कहलाता है या साहित्यशास्त्र का ये विषय माना जाता है। तो देखिए कौन-कौन सी चीज़ें मानी जाती हैं इसमें, साहित्य का अध्ययन, मनन, विश्लेषण या फिर काव्य का, काव्य के अंतर्गत जैसे आपके जैसे काव्य लक्षण हो गए, काव्य हेतु हो गया, काव्य प्रयोजन हो गया, या फिर काव्य जो गुण हो गए, दोष हो गए, इन सब चीज़ों को हम जिस चीज़ के अंतर्गत विश्लेषित करते हैं उसी को नाम क्या दिया जाता है, वही आपका साहित्यशास्त्र है। हालांकि आपने देखा होगा कि संस्कृत में इसके लिए क्या है, अलंकार शास्त्र और Kavyashastr शब्द प्रचलित हैं। तो देखिए दो शब्द हैं, अलंकार शास्त्र और Kavyashastr, ये माने जाते हैं कि किसको कहा जाता है, साहित्यशास्त्र में के अंतर्गत आते हैं। और आधुनिक समय में या आज के दौर में हम देखते हैं कि Kavyashastr पर्टिकुलर सिर्फ काव्य के लिए ही ज़्यादातर माना जाता है, तो इसलिए जो उचित और सबसे सही जो नाम इसके लिए माना जाता है वो कौन सा है, वो आपका साहित्यशास्त्र ही माना जाता है। तो संस्कृत में देखिए काव्य शब्द का ही प्रयोग साहित्य के लिए किया जाता था।
संस्कृत में जो काव्य शब्द का प्रयोग क्या है वो साहित्य के लिए किया जाता था, अतः इसे साहित्य शास्त्र कहना उचित है। तो देखिए जो चीज़ मैंने आपको पहले कह दी उसी का ये आगे फिर से एक चीज़ वही बात कह रहे हैं कि साहित्य शास्त्र क्या है कि जो Kavyashastr है उसको साहित्य कहा जाता था, तो इसीलिए इसको साहित्य का शास्त्र या साहित्य का ज्ञान कह सकते हैं हम। ठीक है, तो ये है साहित्य शास्त्र सामान्य सा परिचय। तो देखिए साहित्य शास्त्र के अंतर्गत जो संस्कृत के आचार्य आते हैं, और ये परंपरा बहुत ज़्यादा कह सकते हैं एक तरीके से कि समृद्ध परंपरा रही है। आप देखेंगे कि भरत मुनि जो दूसरी शती से लेकर के आपका पंडित राज जगन्नाथ तक है ना, अठारहवीं शती के आसपास तक की ये परंपरा निरंतर रूप से चली आ रही है साहित्य शास्त्र के ऊपर या Kavyashastr के ऊपर। तो इन सब कवियों के बारे में हम विस्तार से जान लेते हैं। आज हम इस लेक्चर में मेनली जो नौवीं शताब्दी तक के कवि हुए हैं, दूसरी शती से लेकर के नौवीं शती तक के जो आपके संस्कृत के आचार्य हुए हैं उनको हम discuss करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम इसमें देख लेते हैं भरत मुनि को। तो देखिए भरत मुनि, इनका जो समय है दूसरी शती के आसपास माना जाता है। तो एक चीज़ आपने नोटिस की होगी यूजीसी नेट की परीक्षा में, चाहे आप प्रीवियस ईयर के पेपर उठा के देख लो, वहाँ पर आप देखेंगे कि जब से यूजीसी नेट की परीक्षा हो रही है तभी से लगभग जितने भी आपके ये Kavyashastr के आचार्य हुए हैं इनको सीक्वेंस वाइज रखने को कहीं ना कहीं एक या दो परीक्षाओं को छोड़कर पूछे ही पूछे जाते हैं। ये ना सिर्फ हिंदी नेट की बात करें, दूसरी भी जो परीक्षाएं होती हैं वहाँ पर भी इनके बारे में बहुत सारी चीज़ें पूछी जाती हैं। तो एक चीज़ तो आपने यहाँ से याद क्या रखनी है कि इनका जो जन्म है वो कब हुआ है, इनका समय क्या था, वो चीज़ ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। हालांकि भरत मुनि बहुत सिंपल सा है इनको याद करना, क्योंकि सबसे पहले इन्हीं का जिक्र आता है। ठीक है, तो इनको याद रखने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो पहले जो आचार्य माने जाते हैं वो कौन है? भरत मुनि है, संस्कृत के जो प्रमुख आचार्य इनको माना जाता है। तो देखिए संस्कृत काव्यशास्त्री प्रथम आचार्य हैं और इनकी जो प्रमुख रचना है ये नाट्यशास्त्र है। हालांकि ये बहुत कॉमन ही चीज़ें हैं, लेकिन शुरुआत करने के लिए हमें इन चीज़ों को पढ़ना ही पड़ेगा। तो नाट्यशास्त्र में इन्होंने देखिए क्या किया है, सभी नाटकीय पक्षों का विस्तार से इन्होंने विवेचन किया है। तो देखिए जैसे ही हमने पहले भी कहा था कि ये क्या मानते हैं कि काव्य के अंतर्गत दो चीज़ें ये मानते हैं जो आपके संस्कृत Kavyashastr के अंतर्गत आती हैं। देखिए संस्कृत साहित्य में मतलब, तो उसमें काव्य के दो भेद हैं आगे, जैसे एक दृश्य काव्य है, दूसरा आपका श्रव्य काव्य है। तो दृश्य काव्य में लेते हैं ये नाटक को और श्रव्य काव्य में लेते हैं गद्य और पद्य को, या यूं कहें आपका जो पोइट्री और प्रोज है, ठीक है, उनको ये लेते हैं। ठीक है, जैसे आपका गद्य में कहानी उपन्यास हो गया और पोइट्री में आपका कविता वगैरह जो पद्य वाली रचना हैगी उसके अंतर्गत आते हैं। तो इसी चीज़ को देखिए इन्होंने आगे कंटिन्यू किया है कि जो आपका काव्य है, जो दृश्य काव्य के अंतर्गत आने वाला नाटक है, तो ये कहता है कि जो नाट्यशास्त्र है, तो नाटक से ही लग रहा है ना पता, तो इसमें इन्होंने क्या किया है कि नाटकीय पक्षों का विस्तार पूर्वक विवेचन किया है। तो नाटकीय अगर हम दो तरीके से लें, एक तो आपका नाटक के पक्षों का, या फिर दूसरी चीज़ जो है वो आपका काव्य के विभिन्न पक्षों का इन्होंने इसमें वर्णन किया है। तो हम यहाँ पर कौन सा लेंगे इनका पक्ष, वो लेंगे हम काव्य का पक्ष, ठीक है। तो इसमें देखिए कितनी चीज़ें हैं, छत्तीस अध्याय हैं और पाँच हजार इसमें श्लोक हैं। तो ये चीज़ बहुत महत्वपूर्ण है, कई बार परीक्षा में इस तरीके से छोटी छोटी चीज़ें पूछी जाती हैं और वहीं पर हम मात खा जाते हैं, ठीक है। तो छत्तीस अध्याय और पाँच हजार श्लोक, ये दो चीज़ें याद रखनी है आपने नाट्यशास्त्र में। और नाट्यशास्त्र को इन्होंने अन्य नाम क्या दिया है, देखिए ये कहते थे इसको पंचम वेद। तो कई जगह इस तरीके से भी हो सकता है कि नाटक को इन्होंने क्या कहा है, तो पंचम वेद कहा है भरत मुनि ने, ठीक है। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके बाद ये कहते हैं इस काव्य की आलोचना, इसमें जो है काव्य की आलोचना वाचिक अभिनय के प्रसंग में की गई है। तो ये चीज़ बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये महत्वपूर्ण कैसे है, देखिए आपको इस तरीके से पूछा जा सकता है कि किस ग्रंथ में काव्य की आलोचना वाचिक अभिनय के प्रसंग में की गई है। तो आपको नाट्यशास्त्र दे दिया जाएगा, आपको काव्य अलंकार दे दिया दे दिया जाएगा, या फिर ध्वन्यालोक दे दिया दिया जाएगा। इस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना रहती है। तो इस चीज़ को आपने फोकस करना है कि इसमें क्या किया गया है, आलोचना काव्य की जो की गई है वो वाचिक अभिनय के प्रसंग में की गई है। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भरत मुनि के संदर्भ में। नेक्स्ट चीज़ है देखिए कि भरत मुनि रस संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं। तो देखिए भरत मुनि को क्या माना जाता है, रस संप्रदाय का इनको प्रवर्तक माना जाता है। और इन्होंने रसों की संख्या कितनी मानी है, आठ संख्या मानी है। तो ये कौन कौन से आठ रस हैं ये हम विस्तार से पढ़ेंगे जब हम रस संप्रदाय के बारे में कंप्लीट पढ़ेंगे, वहां पर हम जानेंगे कि कौन कौन से इन्होंने आठ जो है रस माने हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए कि नाट्यशास्त्र में जो इनका महत्वपूर्ण ग्रंथ है इसमें इन्होंने काव्य के दस गुण और दस दोषों का वर्णन किया गया है। तो ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इन्होंने कितने दोष माने हैं काव्य के, दस दोष माने हैं और दस ही इन्होंने क्या माने हैं, गुण माने हैं। और इसके साथ साथ चार अलंकार इन्होंने माने हैं। तो चार अलंकार कौन कौन से हैं देखिए, यमक हो गया, उपमा, रूपक तथा दीपक। ये अलंकार माने हैं भरत मुनि ने अपने नाट्यशास्त्र में। तो देखिए भरत मुनि से रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं कि कौन कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं भरत मुनि से संबंधित, और यही चीज़ें यूजीसी नेट की परीक्षा में बार बार रिपीट होती रहती हैं, इनको आपने ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। तो देखिए समय इनका कब है, दूसरी शती, और ये पहले आचार्य हैं। और इनका जो समय दूसरी शती किसने माना है, ये आचार्य बलदेव उपाध्याय ने माना है। खासकर जितने भी आपके संस्कृत के आचार्य रहे हैं उनका जो समय निर्धारित किया गया है या समय माना जाता है वो डॉक्टर जो आचार्य बलदेव हुए हैं हुए हैं उनके अनुसार ही माना जाता है। तो ये था कंप्लीट भरत मुनि के बारे में कि कौन कौन सी चीज़ें वो मानते हैं। अब हम देख लेते हैं जो दूसरे आचार्य हुए हैं संस्कृत के, वो हैं आचार्य भामह। तो भामह का नाम भी बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये श्रेष्ठ आचार्यों में अपना स्थान रखते हैं और इनका जो समय है देखिए ये छठी शती माना जाता है। ठीक है, तो देखिए दूसरी से लेकर के छठी शती तक इसके बीच में कोई भी महत्वपूर्ण आपके आचार्य नहीं हुए हैं। सीधे हम छठी शताब्दी में पहुंच गए और यहाँ पर भामह प्रमुख हैं। तो भामह कहाँ के थे? ये कश्मीर के निवासी माने जाते हैं और इनकी जो प्रमुख रचना है देखिए काव्य अलंकार मानी जाती है, जिसमें छह परिच्छेद हैं। ठीक है, और ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है कि इसमें कितने परिच्छेद हैं, छः, और प्रमुख रचना काव्य अलंकार। तो पहले परिच्छेद में काव्य के साधन और लक्षण और भेदों का वर्णन इसमें किया गया है। तो देखिए हो सकता है इस तरीके से पूछा जाए कि भामह ने अपने काव्यालंकार के किस परिच्छेद में काव्य के साधनों, लक्षणों और भेदों का वर्णन किया है, तो आपका उत्तर होगा प्रथम परिच्छेद। इस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना रहती है, तो ये चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है। अगर हम बात करें इनके दूसरे परिच्छेद की, दूसरे और तीसरे में इन्होंने अलंकार का विवेचन किया है। तो देखिए भामह सबसे पहले क्या है, ये अलंकारवादी आचार्य हैं। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए, आपको तीन चार ऑप्शन दे दिए जाए कि कौन कौन से अलंकारवादी आचार्य हैं, कौन कौन से आपके ध्वनिवादी हैं, इस तरीके से भी प्रश्न बनने की संभावना रहती है। तो यहाँ पर आपके जो भामह हैं देखिए वो क्या हैं, वो आपके अलंकारवादी आचार्य हैं। तो सबसे पहले अलंकारवादी यही माने जाते हैं। ठीक है, और यहाँ पर इन्होंने देखिए दूसरे और तीसरे जो परिच्छेद है काव्य अलंकार के, उसमें इन्होंने किया है विवेचन किसका, अलंकारों का। ठीक है, अगर हम बात करें चौथे परिच्छेद में तो इसमें इन्होंने काव्य दोषों का निरूपण किया है। तो देखिए काव्य दोषों का निरूपण किसमें किया इन्होंने, आपका जो चौथा परिच्छेद है उसमें, और पांचों में न्याय विरोधी जो दोष हैं उसका निरूपण किया है, और छठवें परिच्छेद में इन्होंने शब्द शुद्धि के निरूपण किया है, शब्द शुद्धि का। ठीक है, तो ये जो महत्वपूर्ण चीज़ें थी काव्य अलंकार के संबंध में, छह परिच्छेद हैं और छह परिच्छेदों में इन्होंने अलग अलग चीज़ें बताई हैं। तो ये भामह के संबंध में ये चीज़ हो गई। अब हम देख लेते हैं कि इसके बाद जो भामह हुए हैं इन्होंने देखिए कौन सी चीज़ की है, आपका जो प्रमुख इनके सिद्धांत थे वो कौन कौन से हैं। तो देखिए सबसे पहली बात तो ये है कि शब्द तथा अर्थ दोनों का काव्य होना। तो देखिए इनकी जो प्रमुख पंक्ति आपने देखी होगी, शब्दार्थो सहितो काव्यम, शब्द और अर्थ ही क्या है, काव्य है। तो दो चीजें हैं इसमें, तो वो किसने माना है, भामह ने माना, और ये इनका प्रमुख काव्य सिद्धांत माना जाता है। दूसरी जो महत्वपूर्ण चीज़ है कि ये तीन काव्य गुणों का वर्णन करते हैं। तो देखिए सबसे पहले, इससे पहले हमने किसको पढ़ा था, हमने भरतमुनि के बारे में पढ़ा था। तो भरतमुनि ने देखिए काव्य के गुण कितने बताए, दस बताए। लेकिन जो आपके भामह हुए हैं इन्होंने काव्य के तीन ही गुण स्वीकार किए हैं, और तीन गुण कौन कौन से हैं ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, क्योंकि काव्य के जो गुण बताए जाते हैं वो तीन ही गुण माने जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए तीसरा जो इनका सिद्धांत है यह है वक्रोक्ति को सभी अलंकारों का प्राण मानना। तो वक्रोक्ति अलंकार का प्रवर्तक भी किसको का माना जाता है? ये भामह को ही माना जाता है। और इसको इन्होंने क्या माना है कि ये सभी अलंकारों का प्राण है। कौन? वक्रोक्ति अलंकार। ठीक है, तो ये कौन मानते हैं? ये भी भामह मानते हैं। नेक्स्ट देखिए कि दस विध काव्य दोषों का विवेचन। तो काव्य दोष इन्होंने भी कितने माने हैं कि दस ही हैं। ठीक है, और ये भरतमुनि ने भी इतने ही माने हैं, जबकि आखिरी जो इनका सिद्धांत है देखिए, रीति को न मानकर काव्य गुणों का इन्होंने विवेचन किया है, है ना। तो रीति को नहीं मानते थे, ये किसको मानते हैं? काव्य गुणों को इन्होंने काव्य गुणों का विवेचन किया है। कौन? आपके जो भामह हुए हैं वो। ठीक है, और इनका समय कब है? छठवीं शती है। तो ये थी पूरी जानकारी भामह के बारे में कि कौन-कौन सी चीज़ें हैं और कौन-कौन से इनके प्रमुख सिद्धांत हैं और कौन से इनका प्रमुख ग्रंथ है। ठीक है, अब हम देख लेते हैं जो तीसरे संस्कृत के आचार्य हुए हैं वो कौन हैं। तो ये हैं दण्डी। तो देखिए आचार्य दण्डी, इनका समय है सातवीं शती। ठीक है, और ये दक्षिण भारत के निवासी माने जाते हैं। तो देखिए दक्षिण भारतीय निवासी कौन है? आपके आचार्य दण्डी। जबकि पहले जो इससे पहले हमने किसको पढ़ा, इससे पहले हमने भामह को पढ़ा। तो भामह कहाँ के थे? देखिए ये थे आपके जो कश्मीर के निवासी इनको माना जाता है। तो वो उत्तरी भारत से थे और ये दक्षिण भारत से हैं। ठीक है, अब है देखिए आपके आगे कि जो पल्लव नरेश हुए हैं सिंह विष्णु, उसके इनको क्या माना जाता है? सभा पंडित माना जाता है। किसको? आचार्य दण्डी को। तो हो सकता है कई बार इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि आचार्य दण्डी किसकी, किसके सभा पंडित थे? तो ये थे सिंह आपके विष्णु। ठीक है, और अलंकारवादी आचार्य, ये भी अलंकारवादी आचार्य आते हैं और इनकी जो प्रमुख रचना है देखिए वो है काव्यादर्श। तो कई बार इनकी रचनाएं मिलान के लिए दी जाती हैं, तो इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है आपको यूजीसी नेट की परीक्षा में। तो काव्यादर्श इनकी रचना है और इस, इस रचना में देखिए क्या है, चार परिच्छेद हैं और 650 श्लोक हैं और ये 35 अलंकारों की संख्या इसमें मानी है इन्होंने कि क्या है, अलंकार कितने हैं टोटल, 35 अलंकार माने हैं किसने? दण्डी ने। तो अलग-अलग आपके जो आचार्य हुए हैं इन्होंने अलंकारों की संख्या अलग-अलग मानी है, तो 35 मानते हैं आचार्य दण्डी। क्लियर है। आगे ये देखिए क्या कहते हैं कि वैदर्भी और गौड़ी रीति में अंतर स्पष्ट करके, तो पहली चीज़ इन्होंने क्या की कि आपकी जो रीति है, रीति के बारे में भी हम कंप्लीट लेक्चर, लेक्चर आगे पढ़ेंगे, वहां पर हम देखेंगे कि क्या वैदर्भी है क्या गौड़ी है, और इन दोनों रीतियों में इन्होंने अंतर स्पष्ट किया। उसके बाद इसका संबंध इन्होंने किससे स्थापित किया, गुण से संबंध स्थापित करने वाले ये पहले आचार्य माने जाते हैं। तो ये चीज़ बहुत महत्वपूर्ण है कि वैदर्भी और गौड़ी रीति में अंतर स्पष्ट करके इनका संबंध गुण से स्थापित किसने किया है, तो ये किया है आचार्य दण्डी ने। इस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना हो सकती है। नेक्स्ट देखिए कि रीति संप्रदाय के ये मार्गदर्शक माने जाते हैं। हालांकि रीति संप्रदाय का प्रवर्तक किसको माना जाता है, वो वामन को माना जाता है, लेकिन यहाँ पर ये चीज़ कही गई है कि रीति संप्रदाय के इनको मार्गदर्शक माना जाता है। और अलंकार को परिभाषित करने का प्रथम प्रयास भी किसने किया है, ये आपके दण्डी ने ही किया है, अलंकारों को परिभाषित करने का पहला प्रयास। तो ये महत्वपूर्ण चीजें थी दण्डी से रिलेटेड। इसके अलावा आगे अब हम देख लेते हैं कि जो आगे अगले आचार्य हुए हैं चौथे, वो कौन है। तो चौथा जो नाम आता है देखिए महत्वपूर्ण नाम है, वो है आचार्य वामन, जिनके बारे में पहले भी आपको कह रहा था कि ये रीति संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं। ठीक है, तो ये क्या कहते हैं कि काव्य की आत्मा का प्रश्न सर्वप्रथम इन्होंने ही उठाया। तो देखिए काव्य की आत्मा का जो प्रश्न है वो सबसे पहले किसने उठाया है, वो आचार्य वामन ने ही उठाया है। और ये रीति को ही काव्य की आत्मा मानते हैं। तो रीति को काव्य की आत्मा किसने घोषित किया है, इस तरीके से प्रश्न पूछ सकते हैं। तो ये है आचार्य वामन। तो कहा है देखिए इनकी जो प्रसिद्ध पंक्ति है वो है रीतिरात्मा काव्यस्य। ठीक है, रीति की आत्मा ही क्या है, काव्य है। तो ये चीज किसके संबंध में है, ये रीति के संबंध में उन्होंने कही है आचार्य वामन ने। और इनका जो समय है ये मैं आपको बताना भूल गया था, ये आठवीं शती का उत्तरार्ध माना जाता है आचार्य वामन का समय। इनका जो महत्वपूर्ण ग्रंथ है देखिए वो है काव्य अलंकार सूत्र। तो इसमें पांच परिच्छेद और उन्नीस सॉरी तीन सौ उन्नीस सूत्र माने जाते हैं काव्य अलंकार सूत्र में। तो ये चीज़ भी महत्वपूर्ण है, किससे संबंधित, वामन से संबंधित। और इनका जो काव्य अलंकार सूत्र है देखिए इसकी रचना इन्होंने सूत्रों में की, की है और इसमें सूत्रों की जो है, सूत्रों पर क्या लिखा गया है, वृत्ति भी लिखी गई है। ये चीज़ भी इसके संबंध में कही जाती है जो आपके आचार्य वामन हुए हैं। इसके अलावा जो आचार्य वामन हुए हैं देखिए उन्होंने काव्य के कुछ एक सिद्धांत निर्धारित किए हैं कि वो कौन-कौन से सिद्धांत हैं, ये चीज़ हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए रीति को इन्होंने काव्य की आत्मा माना है, ये चीज़ हम पहले ही पढ़ चुके हैं। दूसरी चीज़ है इसमें कि गुण तथा अलंकार का परस्पर विभेद करके गुण को अलंकार की अपेक्षा अधिक महत्व देना, ये बात भी हम पहले ही पढ़ चुके कि इन्होंने क्या किया, आपका जो वैदर्भी और गौड़ी थी रीति थी इसमें इन्होंने क्या किया, भेद अंतर स्थापित करके क्या माना इन्होंने, गुण को ही ज़्यादा महत्व दिया है। और आगे है देखिए वैदर्भी तथा गौड़ी और पंचाली, इन तीनों रीतियों का विवेचन भी इन्होंने इसमें किया है। ठीक है, आपका जो इनका काव्य अलंकार सूत्र है।
ठीक है, नेक्स्ट देखिए, इन्होंने 20 प्रकार के गुणों की कल्पना की है। तो देखिए इन्होंने काव्य के गुण कितने माने हैं? अब 20 माने हैं। किस तरीके से कि जो 10 प्रकार के गुण हैं उन्होंने उसको इन्होंने क्या किया है आपका शब्दगत और अर्थ दोनों तरीके से इनको उभयगत मानकर इनका प्रकार इन्होंने कितने माने हैं कि ये 20 प्रकार हैं। ठीक है, तो ये चीज़ भी ज़रूरी है। हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि वामन ने जो आपके काव्य हैं उनके गुण कितने माने हैं, कितने गुणों की उन्होंने कल्पना की है। तो ये है 10 गुण। अगला है देखिए, वक्रोक्ति को सादृश्य मूलक लक्षणा मानना। तो वक्रोक्ति सिद्धांत को ये क्या मानते हैं, वक्रो-, वक्रोक्ति जो आपका है अलंकार है उसको ये मानते हैं सादृश्य मूलक लक्षणा। ठीक है, नेक्स्ट है समग्र अर्थ अलंकारों को उपमा का प्रपंच मानना। तो ये चीज़ महत्वपूर्ण है, है ना, इसको आप नोट कर सकते हैं कि समग्र अर्थ अलंकार को उपमा का प्रपंच किसने माना है, तो ये माना है आचार्य वामन ने। तो इस तरीके से प्रश्न बन सकता है, इसको आप नोट डाउन कर लीजिए। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए होगी, जो भी आपको यहाँ पर पीपीटी में बताया जा रहा है, तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा और इससे रिलेटेड हमारा क्विज भी टेलीग्राम ग्रुप में ही होगा, आप चाहें तो वो क्विज भी दे सकते हैं। चलिए अब हम देख लेते हैं इसके बाद अगले जो आचार्य हुए हैं पांचवें, जो प्रमुख नाम है देखिए उद्भट। तो उद्भट का समय है आठवीं शती का उत्तरार्ध। तो अब ये चीज़ याद रखना बहुत ज़रूरी है। देखिए इससे पहले वामन थे तो इनका समय भी आठवीं शती का उत्तरार्ध है। अब उद्भट पूछा गया है तो इनका समय भी क्या है, आठवीं शती का उत्तरार्ध ही है। और उद्भट भी क्या है, ये भी आपके अलंकारवादी आचार्य ही हैं। ठीक है, तो बीच में रीतिवादी आ गए थे वामन, अब यहाँ पर अलंकारवादी फिर से हैं। कौन है अलंकारवादी जो है वो है उद्भट। प्रमुख रचना इनकी अगर हम बात करें तो वो है काव्य अलंकार सार संग्रह। तो देखिए इनकी रचना का नाम क्या है, काव्य अलंकार सार संग्रह। ठीक है, तो ये चीज़ भी महत्वपूर्ण है कि आपके जो उद्भट हुए हैं इनकी रचना का नाम है काव्यालंकार सार संग्रह। भामह की रचना थी ओनली काव्यालंकार। ठीक है, इसके बाद हम देखेंगे आगे कि जो रुद्रट हुए हैं उनकी भी जो रचना है उसका नाम भी काव्यालंकार है। ठीक है, तो इस तरीके से आपने कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि सेम सेम जो नाम है वो ज़्यादा कंफ्यूजन पैदा करते हैं, तो इसलिए बिल्कुल क्लियर और समझ के पढ़ने की ज़रूरत है। ठीक है, तो काव्यालंकार सार संग्रह में देखिए अलंकारों का इसमें क्या किया गया है, आलोचनात्मक एवं वैज्ञानिक ढंग से विवेचन किया गया है, है ना। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि अलंकारों का आलोचनात्मक एवं वैज्ञानिक ढंग से विवेचन किस कृति में किया गया है, तो यह है काव्यालंकार सार संग्रह। ठीक है, और जिसके रचनाकार किसको माना जाता है, उद्भट को माना जाता है। और उद्भट अलंकारवादी आचार्य हैं, आठवीं शती का उत्तरार्ध इनका समय माना जाता है। ठीक है, तो ये मानते हैं अलंकारों की संख्या 40। ठीक है, तो उद्भट, अलंकारों की संख्या चालीस। और इससे पहले जो वामन थे इन्होंने मानी है संख्या कितनी? तैतीस। ठीक है, भामह ने, उद्भट ने भामह की पुनर्व्याख्या प्रस्तुत करते हुए दृष्टांत, काव्यलिंग और पुनरुक्तावदाभास अलंकारों की उद्भावना की है। तो देखिए किन किन अलंकारों की इन्होंने उद्भावना की, जो भामह ने पहले अलंकार बता दिए थे उनकी इन्होंने पुनर्व्याख्या की और दृष्टांत, काव्यलिंग, पुनरुक्तावदाभास ये जो अलंकार थे इनका इन्होंने क्या किया, प्रवर्तन किया कि उन्होंने बोला कि ये भी अलग रूप हैं अलंकारों के। ठीक है, तो हो सकता है इन तीनों को पूछा जाए, है ना, दृष्टांत, काव्यलिंग और पुनरुक्तावदाभास। ठीक है, तो इनका उद्भावन किसने किया है, ये भी आपके जो उद्भट हुए हैं उन्होंने किया है। नेक्स्ट देखिए कि जो प्रमुख सिद्धांत है इनके वो कौन कौन से हैं। अर्थभेद से शब्द भेद की कल्पना इन्होंने की है। दूसरा है कि ये श्लेष को श्रेष्ठ अलंकार मानते थे। कौन मानते थे? उद्भट। तो देखिए श्लेष को ये सबसे श्रेष्ठ अलंकार मानते हैं और इन्होंने इसके आगे दो प्रकार माने हैं, शब्द श्लेष तथा अर्थ श्लेष। ठीक है, तो ये इन्होंने माने हैं। पहले इन्होंने क्या किया, दो भेद किए, दोनों में क्या है, एक अर्थ, एक को अर्थ में रखा, दूसरे को आपने शब्द में रखा। ठीक है, अर्थ के इन्होंने दो भेद आगे स्थापित किए हैं। अर्थ के भी कौन कौन से, देखिए विचारित सुस्थ और आपका जो अविचारित रमणीय, तो दो इन्होंने भेद किए अर्थ के। ठीक है, सुस्त तथा विचारित सुस्त और अविचारित रमणीय, ये दो भेद हैं। ठीक है, उसके बाद ये कहते हैं कि काव्य गुणों की संघटना का धर्म मानना। तो काव्य गुणों को ये क्या मानते हैं, संघटना का धर्म मानते हैं उद्भट। तो ये थे उद्भट के संबंध में महत्वपूर्ण तथ्य और महत्वपूर्ण पहलू जो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं। इसके अलावा जो संस्कृत के प्रमुख आचार्य हुए हैं, देखिए रुद्रट। तो रुद्रट का समय क्या है, ये नौवीं शती का पूर्वार्ध है। तो वामन और उद्भट ये आठवीं शती में थे और रुद्रट नौवीं शती के पूर्वार्ध में आ गए। ठीक है, एंड आपके जो रुद्रट हैं ये भी अलंकारवादी आचार्य हैं और इनकी जो रचना है देखिए ये क्या है, ये काव्य अलंकार है। ठीक है, काव्य अलंकार में सोलह अध्याय और सात सौ चौंतीस श्लोक हैं। और उद्भट ने अलंकारों की संख्या, सॉरी रुद्रट ने अलंकारों की संख्या कितनी मानी है, इन्होंने मानी है अलंकारों की संख्या बावन। ठीक है, तो इसके अलावा देखिए इन्होंने अलंकारों को चार वर्गों में सर्वप्रथम क्या किया, वैज्ञानिक ढंग से बांटा है। तो ये चीज़ पूछी जा सकती है कि अलंकारों को चार वर्गों में सबसे पहले वैज्ञानिक ढंग से किसने बांटा है। तो वैज्ञानिक ढंग से अगर बात की जाए तो वो है आपका रुद्रट। अगर पूछा जाए कि वैज्ञानिक ढंग से किसने बांटा था, ठीक है, तो वो है आपका रुद्रट। तो यहाँ पर कौन है देखिए, कौन कौन से हैं चार? एक है वास्तव, दूसरा है औपम्य, तीसरा अतिशय और चौथा श्लेष। ये चीज़ें हैं, ये चार भागों में इन्होंने विभक्त किया है वैज्ञानिक तरीके से रुद्रट ने। तो रुद्रट के संबंध में इतनी ही चीज़ें मालूम है। अगला जो प्रश्न जो आचार्य हुए हैं देखिए संस्कृत के, जो दसवीं शती से पूर्व थे, तो इसमें जो नाम आता है देखिए ये है आनंद वर्धन का। तो आनंद वर्धन का जो समय है देखिए नवीं शती का उत्तरार्ध माना जाता है। तो रुद्रट थे नवीं शती के पूर्वार्ध में और ये है आपके उत्तरार्ध में, ठीक है। तो ये ध्वनि संप्रदाय के प्रमुख प्रवर्तक माने जाते हैं, है ना। इनका जो प्रमुख ग्रंथ है वो ध्वन्यालोक है, ठीक है। काव्य के गुण इन्होंने कितने माने हैं? तीन ही इन्होंने भी काव्य के गुण माने हैं भामह की भांति, ठीक है। तो इनके संबंध में इतनी ही चीज़ें हैं, विस्तार से हम इनको जानेंगे जब हम ध्वनि सिद्धांत के बारे में पढ़ेंगे। तो जो जो भी महत्वपूर्ण थे नौवीं शती तक, आगे वाले लेक्चर में हम दसवीं शती के जितने भी आपके जो संस्कृत आचार्य हुए हैं उनको देखेंगे। दसवीं शती में बहुत सारे आपके जो आचार्य हैं देखिए, इसमें सबसे पहले राजशेखर, जैसे भट्टौत, अभिनव गुप्त, कुंतक, धनंजय, ये तीन चार नाम हैं, इनको हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे और इनके बारे में और इनके जो प्रमुख सिद्धांत हैं उनको हम वहाँ पर discuss करेंगे। तो आज के इस लेक्चर में फ़िलहाल इतना ही। अगर इस लेक्चर में मुझसे कुछ एक गलतियां हो गई हों तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, ताकि हर एक विद्यार्थी तक अच्छे तरीके से सही जानकारी उनको मिल सके और हम भी अपनी गलतियों में थोड़ा सा सुधार कर सकें। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।